हेलो फ्रेंड्स, आज आपके साथ मैं बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो शेयर करने वाली हूँ। अगर आप मेरी इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। ये जो October की मंथ है फ्रेंड्स, हमें इस मंथ में कुछ ज़रूरी काम करना है गुलाब प्लांट के ऊपर, ठीक है। तो क्या करना है वो ही आपको मैं दिखाऊंगी। यहाँ पर मेरी 11 गुलाब के प्लांट है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, छटाई करना है, हमें प्रून करना है। अब प्रून क्यों करते हैं? प्रून करने से क्या होता है, जहाँ से हम कट लगाते हैं उसके नीचे से कुछ नए नए ब्रांच निकल आते हैं और जितने ज़्यादा ब्रांच होते हैं प्लांट में उतना ही ज़्यादा हमें फूल मिलता है, क्योंकि हमेशा नए ब्रांच पर ही फूल खिलते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, छटाई करना है, मतलब प्रून करना है। और जिस भी जिस भी चीज़ से हमें मतलब कटर या प्रूनर से प्रून करना है उसको हमें अच्छे से सैनिटाइज़ कर लेना है। तो मैंने मेरी इस प्रूनर को अच्छे से सैनिटाइज़ कर लिया है, क्योंकि जब हम उस प्रूनर से या कटर सीजर से कट करते हैं, अगर हम सैनिटाइज़ कर नहीं लेंगे तो जब हम कट लगाएंगे हो सकता है कि कोई इन्फेक्शन हो जाए। तो इसीलिए इन्फेक्शन ना हो जाए इसीलिए हमें सैनिटाइज़ कर लेना है। तो मैंने सैनिटाइज़ कर लिया है। अब किस प्लांट पर कितना कैसे प्रून करना है मैं सबसे पहले ये बताऊंगी, ठीक है। मेरे जो यहाँ पर 11 प्लांट है, ये सारा जो प्लांट है ये एक साल पुराना है और ये 8 इंच के पॉट में लगे हुए हैं। तो ये सब प्लांट को मैं कैसे प्रून करने वाली, देखिए मैं इसको हार्ड प्रून बिल्कुल भी नहीं करूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स एक साल दो साल पुराना अगर प्लांट हो और पॉट में लगे हुए हो तो उसको बिल्कुल भी हार्ड प्रून नहीं करना है, ठीक है। हम सॉफ्ट प्रून या फिर सेमी हार्ड प्रून कर सकते हैं। हमेशा हम सॉफ्ट प्रून या फिर सेमी हार्ड प्रून या फिर हार्ड प्रून करते हैं। और हार्ड प्रून हम किस प्लांट पर कर सकते हैं, गुलाब के प्लांट अगर ज़मीन में लगे हुए हैं और 3-4 साल पुराना प्लांट है तो हम उसे हार्ड प्रून कर सकते हैं। लेकिन इस तरह से जो 1-2 साल पुराना प्लांट है और पॉट में लगे हुए हैं तो उसको बिल्कुल भी हार्ड प्रून नहीं करना है, उससे प्रॉब्लम हो सकता है हार्ड प्रून करने से, ठीक है। और जब हम प्रून करते हैं, अगर फूल भी होते हैं तो आप उसे हटा सकते हैं। मैं भी हटा दूंगी लेकिन बाद में, ठीक है। अब मैं इसको छोड़ रही हूँ। तो इस तरह से मैंने देखिए यहाँ पर जितने सारे प्लांट्स हैं मेरे सभी को थोड़ा सा प्रून करना है। तो देखिए मैंने सारे प्लांट को ही प्रून कर लिया है।
जितने प्लांट्स हैं सभी को मैंने थोड़ा करके मैंने प्रून किया है, हार्ड प्रून बिल्कुल भी किया नहीं है। और प्रून करने के बाद क्या करना है, और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मेरा जो ये प्लांट है इसमें ग्रोथ स्टार्ट हो गया है। कितने ज़्यादा इसमें एकदम प्लांट के नीचे से ऊपर तक इसके नए नए ब्रांच निकल कर आए हैं और सारे के सारे हेल्दी ब्रांच निकले हैं, तो उसको मैंने कट किया नहीं है, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये है साफ का फंगिसाइड। हमें जहाँ से हमने प्रून किया है वहाँ पर हमें ये फंगिसाइड लगा देना है, क्योंकि जैसे आज मैंने ये प्रून किया है और ये ताज़ा ताज़ा कट है, अगर बारिश होगी और बारिश का पानी इस कटे हुए जगह पर पड़ेगा तो इन्फेक्शन हो सकता है, डाइबैक हो सकता है, एकदम ऊपर से नीचे तक, स्टेम के नीचे तक फंगल अटैक हो सकता है। तो फंगल अटैक ना हो इसीलिए हमें फंगिसाइड लगा देना है, ठीक है। तो मैंने सारे प्लांट को ही जहाँ जहाँ से मैंने कट लगाए वहाँ पर मैंने फंगिसाइड लगा दिया है। उसके बाद क्या करना है, हमें पॉट में प्लांट की चारों तरफ हमें गुड़ाई करना है इस तरह से, ठीक है। और ये बहुत केयरफुली करना है, मेन जो स्टेम है उसको कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई नुकसान ना हो, इस तरह से हमें गुड़ाई करना है, ठीक है। और पॉट में अगर कोई घास फूस रह गया हो तो उसको हटा देना है और ये जो मिट्टी है इसको हमें निकल लेना है और इस मिट्टी को हमें फिर से यूज़ करना है। तो दो इंच तक हमें पॉट में से मिट्टी को इस तरह से निकल लेना है, ठीक है। और जब गुलाब प्लांट के साथ हम कम काम करते हैं, आप काम करते हैं तो ग्लव्स पहन लेना अच्छा होता है, क्योंकि इसमें बहुत कांटे होते हैं, हमें कांटे लग सकता है। लेकिन फ्रेंड्स, मैं एक हाथ में मोबाइल पकड़कर वीडियो बनाती हूँ और एक हाथ से काम करती हूँ, तो ग्लव्स अगर पहन लेती हूँ तो मुझको बहुत प्रॉब्लम होता है, इसीलिए मैंने ग्लव्स पहना नहीं है। लेकिन मैं बहुत केयरफुली कर रही हूँ ताकि हमें कांटे ना लग जाए। आप भी इस तरह से केयरफुली करना अगर आप मेरी तरह ग्लव्स नहीं पहन रहे हैं तो। तो देखिए मैंने पॉट में से निकल लिया है मिट्टी को। तो सारे पॉट में से ही दो इंच तक मिट्टी को मैंने पॉट में से मिट्टी को बाहर निकाला है और इस मिट्टी को थोड़ा इस तरह से फैला दिया है ताकि सनलाइट मिले। और इस पॉट को भी हम इस तरह से धूप में रख रहे हैं ताकि इस पॉट में भी जो मिट्टी है उसको धूप मिले। धूप मिलने से क्या होगा, अगर कोई हानिकारक बैक्टीरिया फंगस रह गया हो तो वो सनलाइट मिलने से ना वो बिल्कुल भी ख़त्म हो जाएगा। तो इसीलिए आधा दिन तक हमें धूप में रखना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने आधा दिन अच्छे से धूप में रख दिया और ऐसा नहीं कि धूप में रखा है इस तरह से तो प्लांट को कोई प्लांट को कोई प्रॉब्लम हुआ है, बिल्कुल भी नहीं, प्लांट बिल्कुल ठीक है। और ये देखिए मिट्टी कितना ड्राई हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इस पॉट में ये देखिए कितना ड्राई हो चुका है। अब हमें इस पॉट में फ्रेंड्स खाद दे देना है, ठीक है। और मैं क्या-क्या खाद देने वाली हूँ, ये है वर्मी कॉम्पोस्ट, यहाँ पर ये है नीम केक, ये बोन मिल और यहाँ पर ये है हॉर्न मिल, ठीक है। ये हमें देना है। और ये जो मिट्टी को हमने धूप में रखा था, अगर आपके ये मिट्टी बिल्कुल गर्म है तो ये मिट्टी को ठंड हो जाने के बाद ही पॉट में डालना है। मेरा ये मिट्टी ठंड हो चुका है तो इसीलिए मैं पॉट में डालूँगी, लेकिन उससे पहले खाद देना है। मेरा ये जो पॉट है एट इंच के है, तो इसीलिए हमें इस तरह से मैं दो मुट्ठी जैसा पहले ये वर्मी कॉम्पोस्ट में पॉट में डाल रही हूँ, ठीक है। गोबर की खाद सड़ी हुई बिल्कुल एक दो साल पुराना गोबर की खाद भी हम डाल सकते हैं वर्म वर्म वर्मी कॉम्पोस्ट की जगह, ठीक है। मैं गोबर की खाद भी मैं यूज़ करती हूँ, लेकिन फ़िलहाल मेरे पास नहीं है। और ये है नीम केक, तो एक चम्मच मैं नीम केक डाल दिया है, एक चम्मच मैं डालूँगी ये है बोन मिल और एक चम्मच हॉर्न मिल, ठीक है। मैं गुलाब प्लांट पर हमेशा गोबर की खाद, बिल्कुल सड़ी हुई गोबर की खाद या फिर ये वर्मी कॉम्पोस्ट, ये दोनों मैं ज़्यादा यूज़ करती हूँ। और साथ में थोड़ा ये नीम केक, बोन मिल और हॉर्न मिल। तो अब हमें इस तरह से पॉट में देने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है। और, और एक तरीके तरीके से भी हम दे सकते हैं प्लेट में ये फर्टिलाइज़र को मिक्स करके फिर हम पॉट के चारों तरफ भी दे सक दे सकते हैं। आपको दिखाने के लिए मैं इस तरह से हाथ में और चम्मच से मैंने पॉट में डायरेक्ट डाला है, ठीक है। और ये जो खाद है ना, बिल्कुल मेन स्टेम के साइड से देना है, ठीक है। उसके बाद हमें मिक्स कर लेना है। देखिए मैंने अच्छे से सारे खाद को ही मिक्स कर लिया है। अब ये जो मिट्टी हम निकाले थे उसी मिट्टी को हमें पॉट में भर देना है। मेरे पास मिट्टी की इशू हो जाता है, कमी होती है मिट्टी की, तो इसीलिए मैं ये पुराने मिट्टी को ही, जिसको मैंने धूप में रखा था, वही मिट्टी मैं डाल रही हूँ। अगर आपके पास नए मिट्टी है तो आप बिल्कुल नए मिट्टी डाल सकते हैं, ठीक है। और मिट्टी को बिल्कुल पॉट एकदम फिल नहीं करना है, पॉट में एक इंच तक हमें जगह छोड़ना है ताकि हम इसमें पानी डाल सकें, ओके।
अब देखिए मिट्टी में यहाँ इसमें भर दिया है। और हाँ फ्रेंड्स, हम ऐसे खाद दे दिया है, प्रून कर लिया है, लेकिन इस प्लांट को धूप बहुत पसंद होता है, विंटर की धूप, तो हमें धूप में रखना है। कम से कम चार पाँच घंटे की धूप मिले ऐसे जगह पे आपको रखना है, ओके। और अब हमें इसमें पानी दे देना है। इस मग में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है। अब इसमें एक पॉट के लिए और इसमें थोड़ा सा एक पॉट के लिए थोड़ा सा मैं फंगिसाइड, ये साफ का ही फंगिसाइड मैं इस पानी में मिला लूँगी। मैं साफ का ही फंगिसाइड हमेशा यूज़ करती हूँ, आप कोई भी फंगिसाइड यूज़ कर सकते हैं। तो बस अब पॉट में डाल देना है, लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा पानी दे देना है, क्योंकि अभी-अभी हम खाद डाले हैं, बहुत ज़्यादा पानी दे देंगे तो इस खाद में जो न्यूट्रिशन है ये ज़्यादा पानी देने से अगर नीचे से बह जाएगा ना तो आ, सारे न्यूट्रिशन इस पानी के साथ बह जाएगा, इसीलिए बहुत ज़्यादा पानी देना नहीं है, ठीक है। तो खाद भी हमने दे दिया, पानी भी हमने डाल दिया है और इस फूलों को मैं बाद में हटा दूँगी। तो यहाँ पर मेरे जितने प्लांट्स हैं, ग्यारह प्लांट हैं, ग्यारह प्लांट को ही मैंने खाद भी दे दिया है और फंगिसाइड मिला के पानी भी दे दिया है। और इस प्लांट को मैं हमेशा रखती हूँ टेरेस के ऊपर ताकि इसको अच्छे से धूप मिले, क्योंकि गुलाब प्लांट को अच्छे फ्लावरिंग के लिए धूप ज़रूर चाहिए। ओके फ्रेंड्स, अगर आप भी इस तरह से केयर करना स्टार्ट कर देंगे तो विंटर में हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ज़्यादा फूल मिलने वाला है, फूल मिलेगा। तो आपके साथ यही शेयर करना था। मेरा वीडियो अच्छा लगा फ्रेंड्स तो लाइक करना, शेयर करना। Okay friends, bye.